नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ, जय मां पार्वती, हर हर महादेव। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे इस वीडियो में कि हरी हरितालिका तीज व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, और जानेंगे कि हमें जो व्रत करते हैं उसका उपवास कब तोड़ना चाहिए और इसमें कौन-कौन सी चीज़ों का सेवन करना चाहिए और कौन-कौन सी चीज़ों का नहीं। तो दोस्तों, आप सभी से अनुरोध है कि आप वीडियो को ध्यान से सुनें और देखें। हम आपको बारी-बारी से बताएंगे कि आपको क्या खाना है और क्या नहीं। तो दोस्तों, उससे पहले जान लेते हैं कि हरी हरितालिका का तीज व्रत क्यों मनाया जाता है। हिंदू शास्त्रों में हरितालिका तीज का त्योहार बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है और यह त्योहार सुहागन महिलाओं के लिए अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। हालांकि कुंवारी कन्याएं भी इस व्रत को रख सकती हैं। कुंवारी कन्याएं अपना मनचाहा वर की प्राप्ति के लिए इस व्रत को करती हैं और सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए इस व्रत को करती हैं। इस व्रत को करने से आपको सभी प्रकार का फल प्राप्त होता है और अगर आपकी कोई मानवन से मनोकामना है वह भी पूर्ण होती है। तो माता और बहाने आप इस व्रत को पूरे श्रद्धा भाव से रखें। तो चलिए जानते हैं हरितालिका तीज के बारे में बताएंगे। हरितालिका तीज का व्रत शिव पार्वती के लिए रखा जाता है। इसमें शिव पार्वती की प्रतिमा बनाई जाती है। हरितालिका तीज 2024 हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज मनाई जाती है। इस साल यह व्रत 6 सितंबर 2024 शुक्रवार को है। हरतालिका तीज शुभ मुहूर्त तृतीया तिथि 5 सितंबर को दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट पर शुरू होगी, जो कि 6 सितंबर को दोपहर शून्य तीन बजकर शून्य एक मिनट पर समाप्त होगी। हरतालिका तीज के पूजन का शुभ मुहूर्त 6 सितंबर की सुबह शून्य छह बजकर शून्य एक मिनट से सुबह शून्य आठ बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। पूजन की कुल अवधि शून्य दो घंटे इकतीस मिनट की है। हरतालिका तीज के दिन सुबह स्नान आदि के बाद भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की मिट्टी से प्रतिमा बनाएं। इसके बाद सबसे पहले भगवान गणेश की पूजा करें, उन्हें तिलक लगाएं और दूर्वा अर्पित करें। फिर भगवान शिव को बेलपत्र और माता पार्वती को श्रृंगार का सामान अर्पित करें। हरतालिका तीज का व्रत निर्जला रखे जाने का विधान है, इसलिए इस दिन भूलकर भी अन्न या जल ग्रहण नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपका व्रत निष्फल हो जाता है। इसके साथ ही इस विशेष दिन पर स्वच्छता और पवित्रता का भी जरूर ध्यान रखना चाहिए। भोलेनाथ का दूध, दही, घी, शहद, गंगाजल से अभिषेक कर उन्हें चंदन, मौली, अक्षत, बेलपत्र, धतूरा, शमीपत्र, आक के पुष्प, भस्म, गुलाल, अबीर आदि अर्पित करें। साथ ही गणेश जी को दूर्वा और जनेऊ चढ़ाएं। हरतालिका तीज का व्रत निर्जला रखा जाता है। इस व्रत के दौरान लगभग 26 से 27 घंटों तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है।
यानी तीज के दिन सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय गणेश चतुर्थी तक कथा के अनुसार इस दौरान आपको सोना भी नहीं चाहिए और खुद को पूजा पाठ या भजन कीर्तन में व्यस्त रखना चाहिए। सुबह सरगी के दौरान आप नारियल पानी पी सकते हैं, जो उपवास के दौरान आपको प्यास लगने की समस्या से बचाता है। इसमें आपकी सरगी में नारियल पानी को शामिल करते हैं तो आपके लिए अच्छा होता है। इसमें कई इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, जैसे पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम आदि, जो शरीर में पानी की कमी नहीं होने देते और प्यास भी कम लगेगी। ऐसे में आप व्रत तोड़ने या फिर सरगी में भी दही का सेवन कर सकते हैं। हरतालिका तीज के व्रत में आप पपीता, सेब, अनार, अमरूद या फिर केले आदि का सेवन कर सकते हैं। तीज के व्रत में आप नारियल पानी, नींबू पानी, मौसम्बी का जूस, अनार का जूस और व्रत में पिए जाने वाले अन्य तरल पदार्थों का भी सेवन कर सकते हैं। हरतालिका तीज व्रत में व्रती महिलाओं को कुछ नियमों का पालन करना अनिवार्य होता है। जाने किन नियमों का पालन करने से भगवान शिव और माता पार्वती प्रसन्न होते हैं। हरतालिका तीज के दिन व्रती महिला को रात्रि में सोने की मनाही होती है। कजरी तीज व्रत की पूजा विधि। इसके बाद पूजा के लिए एक चौकी पर माता पार्वती और शिवजी की तस्वीर या मूर्ति रख पूजा करें। इसके बाद तालाब में कच्चा दूध और जल डालें और किनारे एक दिया जलाकर रखें। बता दें कि थाली में नींबू, ककड़ी, केला, सेब, सत्तू, रोली, मौली, अक्षत आदि रखे जाते हैं। हरतालिका तीज का व्रत देवी पार्वती ने शिव जी को अपने पति के रूप में पाने के लिए किया था, इसीलिए इस व्रत में सुहाग सामग्रियों का भी महत्व है। सुहाग की सामग्री में बिंदी, सिंदूर, कुमकुम, मेहंदी, बिछिया, काजल, चूड़ी, कंघी, महावर आदि को शामिल करें। इस दिन सिंगार में हरे रंग की साड़ी और चूड़ियां पहनना शुभ माना जाता है। हरा कलर शांति का प्रतीक है, से भोलेनाथ तथा माता पार्वती प्रसन्न हो जाती हैं और आशीर्वाद देती हैं। घर हमेशा खुशहाल बना रहता है, घर में पैसे की तंगी नहीं आती है। हरियाली तीज का व्रत पारण चंद्रमा की पूजा करने के बाद ही किया जाता है। यह व्रत निर्जला रखा जाता है। साथ ही इस दिन दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। दरअसल इस दिन माता पार्वती के साथ भगवान शिव की पूजा अर्चना की जाती है और उनका दूध से अभिषेक किया जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हरियाली तीज पर अगर आप धन लाभ और करियर में तरक्की पाना चाहते हैं तो हरियाली तीज पर भगवान शिव को खीर और मालपुए का भोग लगाएं। इससे व्यक्ति को नौकरी और व्यापार में उन्नति मिलती है।
अगर आपको कड़ी मेहनत के बाद भी लाभ नहीं हो रहा है तो इस उपाय को अपनाने से जरूर लाभ होगा। दोस्तों, nayayogtv चैनल के माध्यम से हम आपको जानकारी बताते हैं कि इस व्रत में दिन में सोया नहीं जाता, इसलिए पूरे दिन मन में भगवान शिव और माता पार्वती का सुमिरन करती रहें। शाम के समय भगवान शिव और माता पार्वती को एक लकड़ी की साफ चौकी पर स्वच्छ वस्त्र बिछाकर स्थापित करें। अब देवी पार्वती को सोलह श्रृंगार अर्पित करें और उनसे पति की लंबी उम्र की कामना करें। हरतालिका तीज का व्रत निर्जला रखा जाता है। इस व्रत के दौरान लगभग 26 से 27 घंटों तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है। यानी तीज के दिन सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय गणेश चतुर्थी तक कथा के अनुसार इस दौरान आपको सोना भी नहीं चाहिए और खुद को पूजा पाठ या भजन कीर्तन में व्यस्त रखना चाहिए। हरतालिका तीज के व्रत में आप पपीता, सेब, अनार, अमरूद या फिर केले आदि का सेवन कर सकते हैं। तीज के व्रत में आप नारियल पानी, नींबू पानी, मौसम्बी का जूस, अनार का जूस और व्रत में पिए जाने वाले अन्य तरल पदार्थों का भी सेवन कर सकते हैं। इस व्रत में महिलाएं 24 घंटे निर्जला व्रत रखती हैं, रात भर जागकर भजन कीर्तन करती हैं। हरतालिका तीज का व्रत इस वर्ष 6 सितंबर 2024 दिन शुक्रवार को रखा जा रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार तृतीया तिथि का शुभारंभ 5 सितंबर दिन गुरुवार को दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट बजे से होगा, जिसका समापन अगले दिन 6 सितंबर को सुबह तीन बजकर एक मिनट बजे हो रहेगा। हरतालिका तीज व्रत 6 सितंबर 2024 को मनाया जाएगा। दोस्तों, अभी तक आपने nayayogtv चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर ही कर लें ताकि आने वाली जानकारी आपको सही समय पर मिलती रहे। हरतालिका तीज पर महिलाएं 16 श्रृंगार करके पूजा करती हैं। इस दिन श्रृंगार में हरे रंग की साड़ी और चूड़ियां पहनना शुभ माना जाता है। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि का प्रारंभ 21 अगस्त 2024 को शाम शून्य पाँच बजकर शून्य छह मिनट पर हो रहा है। वहीं इस तिथि का समापन 22 अगस्त 2024 को दोपहर शून्य एक बजकर छियालीस मिनट पर होगा। हरतालिका तीज के दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। इस दिन किए गए कुछ उपायों से वैवाहिक जीवन में चल रही समस्याएं दूर हो जाती हैं। हरियाली तीज पर आपको धन प्राप्ति के लिए यह उपाय जरूर करना चाहिए। आपको हरियाली तीज पर 16 श्रृंगार का सामान माता लक्ष्मी को अर्पित करना चाहिए। एक थाली में 16 श्रृंगार का सामान और मिठाई रखें। अब इस थाली में धन से।
जुड़ी अपनी समस्या या मनोकामना को लिखकर माता लक्ष्मी के सामने रखें। इस साल हरियाली तीज का त्योहार 6 सितंबर 2024 दिन को रखा जाएगा। ऐसा माना जाता है कि इसी दिन मां पार्वती ने भगवान शिव को अपनी कठोर तपस्या से प्राप्त किया था। इस दिन वृक्ष, नदियों और जल के देवता वरुण की भी उपासना की जाती है। आज हरतालिका तीज है। श्रावण शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को सौभाग्य और मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए तीज का त्योहार मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इसी दिन मां पार्वती ने भगवान शिव को अपनी कठोर तपस्या से प्राप्त किया था। इस दिन वृक्ष, नदियों और जल के देवता वरुण की भी उपासना की जाती है। ज्योतिषविदों का कहना है कि हरियाली तीज के दिन कुछ विशेष उपाय करने से जीवन की सारी समस्याओं का अंत हो जाता है। अगर आप इन उपायों को सही से कर लेते हो तो आपको भगवान भोलेनाथ तथा माता पार्वती का असीम आशीर्वाद प्राप्त होगा और घर में किसी प्रकार का क्लेश नहीं होगा। घर में पैसे की कमी नहीं आएगी, बिगड़े हुए काम बनते हैं, घर खुशियों से भरा रहता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपनी राशि को कमेंट बॉक्स में जरूर ही लिख दें ताकि आपकी राशि के अनुसार कुछ भी उपाय होगा वह हम आपके कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आपका अपना nayayogtv चैनल हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। हरितालिका तीज एक महत्वपूर्ण हिंदू त्योहार है जो खासकर हिंदू महिलाओं द्वारा व्रत के रूप में मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुखमय जीवन के लिए उपवासी रहती हैं। व्रत के दौरान कुछ खाद्य पदार्थों से परहेज करना आवश्यक होता है ताकि व्रत का उद्देश्य पूरा हो सके और स्वास्थ्य भी ठीक रहे। यहाँ उन चीजों की सूची दी जा रही है जिनसे आपको तीज के व्रत में परहेज करना चाहिए। सबसे पहले व्रत के दौरान नमकीन, मसालेदार खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। ये पदार्थ व्रत के उद्देश्य के विपरीत हो सकते हैं और शरीर में जलन या असंतुलन पैदा कर सकते हैं। तीज के व्रत में अधिकतर फल, दूध और सूजी के बने पकवान ही उपयुक्त होते हैं। डॉट दो प्याज और लहसुन न खाएं। प्याज और लहसुन व्रत के दौरान निषेध होते हैं। इनका सेवन शरीर में गर्मी बढ़ा सकता है और व्रत के दौरान शरीर का संतुलित रखने के उद्देश्य के खिलाफ हो सकता है। इनकी जगह हरी सब्जियों और फलों का सेवन करना अधिक उपयुक्त होता है। ऐसा माना जाता है कि प्याज और लहसुन का सेवन मांस मुद्रा में माना जाता है, तो हमें हरितालिका तीज व्रत में प्याज और लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। तीन अल्कोहल और कैफीन का सेवन न करें। तीज के व्रत में अल्कोहल और कैफीन युक्त पेय पदार्थों से पूरी तरह परहेज करना चाहिए। ये पदार्थ शरीर में निर्जलीकरण कर सकते हैं और व्रत के दौरान आवश्यक ऊर्जा को प्रभावित कर सकते हैं। इसके स्थान पर पानी, नारियल पानी या ताज़े फलों के रस का सेवन करें। डॉट चार। फास्ट फूड और जंक फूड न खाएं। व्रत के दौरान फास्ट फूड और जंक फूड का सेवन नहीं करना चाहिए। ये खाद्य पदार्थ ताज़े और स्वस्थ व्रत के आहार के विपरीत होते हैं और शरीर के लिए हानिकारक हो सकते हैं। स्वस्थ और ताज़े विकल्प जैसे कि फल, दही और दूध का सेवन करें। डॉट पाँच। अधिक मीठे पदार्थ न खाएं। अत्यधिक मीठे पदार्थ जैसे कि मिठाई और चॉकलेट व्रत के दौरान खाने से बचना चाहिए। बहुत अधिक चीनी व्रत के उद्देश्यों के खिलाफ हो सकती है और शरीर में असंतुलन पैदा कर सकती है। उचित मात्रा में घर के बने हलवे या फल का सेवन करें। डॉट इन नियमों का पालन करके आप अपने व्रत को सही तरीके से पूरा कर सकती हैं और तीज के त्योहार का आनंद स्वास्थ्यपूर्ण तरीके से ले सकती हैं। इन खाद्य पदार्थों से परहेज करके आप अपने व्रत को पवित्र और प्रभावी बना सकती हैं और अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रख सकती हैं। डॉट तो दोस्तों, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, जय मां पार्वती, जय मां लक्ष्मी अवश्य लेकर धन्यवाद।